मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में भाजपा एक बार फिर से कांग्रेस को चुनावी शिकस्त देकर सरकार का गठन करने वाली है। चुनाव में ऐतिहासिक जीत दर्ज करने के बाद भाजपा अब मुख्यमंत्री चेहरे की तलाश कर रही है। राजनीतिक गलियारों में मध्य प्रदेश में भाजपा की जीत के पीछे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की लाडली बहना योजना को श्रेय दिया जा रहा है। हालाँकि भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और इंदौर एक से विधायक कैलाश विजयवर्गीय ऐसा नहीं मानते हैं। भाजपा कार्यकर्ता देवेंद्र सिंह ठाकुर से मुलाकात करने पहुँचे कैलाश विजयवर्गीय ने मीडिया से बातचीत के दौरान लाडली बहना योजना से जीत मिलने के सवाल पर एक बार फिर कहा कि तीनों राज्यों में मोदी मैजिक चला है, सभी योजनाओं के प्रभाव से जीत मिली है। लाडली बहना समेत अन्य योजनाओं के गुलदस्ते से विधानसभा चुनाव में जीत मिली है। उन्होंने कहा कि मोदी जी का नेतृत्व सबसे भारी है। उन्होंने कहा कि लाडली बहना राजस्थान और छत्तीसगढ़ में थी क्या? विजयवर्गीय ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी का नेतृत्व, अमित शाह की राजनीति, जेपी नड्डा जी की पोलिंग बूथ की प्लानिंग और पन्ना प्रमुख की योजना से जीत मिली है। कैलाश विजयवर्गीय ने उनका नाम सीएम फेस की रेस में होने को लेकर कहा कि सीएम की रेस में एक दर्जन नाम है, जिसमें मेरा नाम चलाने के लिए आपका धन्यवाद। उन्होंने कहा कि रविवार तक सीएम के नाम को लेकर सस्पेंस खत्म हो जाएगा। बता दें कि प्रदेश की 230 विधानसभा सीट में से भाजपा ने एक पर जीत दर्ज की है। वहीं कांग्रेस छियासठ सीटों पर विजयी हुई है। एक सीट अन्य को मिली है, लेकिन अभी भी मुख्यमंत्री के चेहरे को लेकर सस्पेंस बना हुआ है। हालाँकि यह सस्पेंस जल्द समाप्त हो जाएगा।